आठ घंटा चालीस मिनट के लिए अनलिमिटेड बूस्टर मिल गया। Hello friends, welcome to my YouTube channel super speedy candy. आज आपको मैं अनलिमिटेड बूस्टर ट्रिक का लेटेस्ट अपडेट बताने वाला हूँ, जो लेटेस्ट वर्जन के अंदर फ़िलहाल काम नहीं कर रही है। अच्छा, जो लोग नए जुड़े हैं उनको मैं बता दूँ कि ये ट्रिक काम कैसे करती है। अभी आप देखिए, मेरे पास में प्रोफाइल सेक्शन के अंदर जाकर देखिए, कोई भी अनलिमिटेड बूस्टर नहीं है और लाइफ भी लिमिटेड पाँच लाइफ है, जो कि अनलिमिटेड नहीं है। अच्छा, ये ट्रिक है फ़िलहाल लेटेस्ट वर्जन के अंदर काम नहीं कर रही है और जो ओल्डर वर्जन है उसको मैं मेंशन कर दूंगा, आपको बता दूंगा। ये भी एक ट्राई के अंदर नहीं मिल रहा है, इसीलिए आपको बार बार ट्राई करना पड़ेगा। और स्टेप सेम ही है। सबसे पहले आपको टाइम सेक्शन में जाकर के टाइम को 11 पीएम करना है। टाइम को आप 11 पीएम कर लीजिए। उसके बाद में आपको candy crush जो बैकग्राउंड के अंदर है, पहले दिखा देता हूँ आपके पास आपको कि इसमें जो अनलिमिटेड बूस्टर नहीं है और प्रोफाइल सेक्शन के अंदर कोई भी अनलिमिटेड बूस्टर नहीं है। अच्छा, टाइम चेंज करने के बाद में आपको candy crush जो बैकग्राउंड के अंदर है उसको रिमूव करना पड़ेगा। रिमूव करने के बाद में आप टाइम सेक्शन में जा कर के टाइम को पास्ट के अंदर ले जाइए, वन ए एम कर दीजिए। ठीक है, वन ए एम करना। और अभी आप candy crush को ओपन कीजिए और मैजिक का इंतज़ार कीजिए। ये देखिए दोस्तों, अभी आठ घंटा चालीस मिनट के लिए अनलिमिटेड बूस्टर मिल गया। ये तो उन लोगों के लिए था जो चैनल के साथ में नए जुड़े हैं, जिनको ट्रिक मालूम नहीं था। अभी मैं आपको बता दूं कि ये ट्रिक जो जिस वर्जन के अंदर काम कर रही है उसका नंबर है one point two three nine point zero point five. अच्छा, ये मैं comment के अंदर वर्जन नंबर मेंशन कर दूंगा, जिसमें आपको कोई तकलीफ नहीं होगी। अच्छा, और जिन लोगों को मालूम नहीं है कि ये ओल्ड वर्जन मिलेगा कहाँ पे, उन लोगों को मैं बता देता हूँ कि आपको क्रोम ब्राउज़र के अंदर जा कर के क्रोम ब्राउज़र के अंदर जा कर के आपको सर्च करना है candy crush ओल्ड वर्जन। और जो मैंने नंबर बताया है वो आप जो डाल दीजिए ताकि आपको ज़्यादा सर्च ना करना पड़े।
अभी आप वीडियो में देख सकते हैं जो मैंने नंबर बताया है वर्जन का, वो है one point two three nine point zero point five. अभी देखिए ये ऊपर ही ऊपर आ गया एपीके मिरर। बहुत सारी वेबसाइट आपको मिलेगी, जो भी आपको ट्रस्टेड वेबसाइट लगे उससे आप ये एपीके डाउन डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद में आप जब इंस्टॉल करेंगे तो फ़ोन आपको कुछ परमिशन मांगेगा, वो परमिशन आपको देना पड़ेगा। वो परमिशन देने के बाद में आपका ये ओल्ड candy crush का ओल्ड वर्जन आपके फ़ोन के अंदर इंस्टॉल हो जाएगा। अच्छा, उसके बाद में एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे देता हूँ कि जो भी आपके प्रोफाइल सेक्शन के अंदर बूस्टर है, अभी यहाँ पर तो ये शो नहीं कर रहा है, लेकिन जो भी बूस्टर है वो आपको candy crush ये ओल्ड वर्जन जाने के बाद में नहीं मिलने वाला है। तो ये आप पहले डिसाइड कर लीजिए कि आपको लेटेस्ट वर्जन के अंदर जो बूस्टर है वो चाहिए या फिर अनलिमिटेड बूस्टर चाहिए। ये आपकी चॉइस रहेगी कि आपको अनलिमिटेड चाहिए तो ये ट्रिक आप अपना सकते हैं। अगर आपको जो प्रोफाइल सेक्शन के अंदर बूस्टर है वो रखना है तो वो आपको इस ट्रिक के साथ में एक बार candy crush डिलीट करने के बाद में ओल्ड वर्जन के अंदर वो बूस्टर नहीं मिलने वाला है। अच्छा, ये होगी एक इम्पोर्टेंट जानकारी। और दूसरा जो जानकारी था, कुछ फ्रेंड लोग ने मेरा इसमें ओल्ड वर्जन ढूंढने में मदद किया था, जिनका मैं स्पेशल थैंक्स करना चाहूँगा। एक मैडम थी ज्योति पदियार, उनका मैं स्पेशल थैंक्स करना चाहूँगा कि उन्होंने सबसे पहले मुझे इस चीज़ का कंफर्मेशन दिया कि ये ओल्ड वर्जन के अंदर डिलीट करने के बाद में काम कर रही है। इसके बाद में मुझे लगता है कि प्रोफाइल सेक्शन वाला जो बूस्टर की बात मैंने जो आपको बताई है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये आपका कॉल रहेगा कि आपको अनलिमिटेड बूस्टर चाहिए या नहीं चाहिए। अच्छा, एक और इम्पोर्टेंट जो मैं भूल रहा था, ये candy crush जब आप डिलीट कर रहे हो जो लेटेस्ट वर्जन में जिस लेवल पे आप हो वो लेवल लेवल वहीं से शुरू हो, उसके लिए आपको या तो फेसबुक से या फिर अपनी मेल आईडी से लॉगिन करना पड़ेगा और वो सेम मेथड से ये पुराना वर्जन में जाने के बाद में आपको लॉगिन करना पड़ेगा। वो बहुत इजी स्टेप है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। मुझे लगता है कि आप वो चीज़ आसानी से जानते होंगे। इन केस अगर नहीं जानते तो आपको प्रोफाइल सेक्शन के अंदर जाने के बाद में ये अकाउंट ऐड करने के लिए ये देखिए, मैं खुद ही थोड़ा भूल गया था। ये माई अकाउंट के अंदर जाने के बाद में आपको ये साइन अप के दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो हो गया ईमेल का, दूसरा हो गया फेसबुक का। तो ये ज़रूर ध्यान रखिए कि जिस मेथड से आप पहले लॉगिन कर रहे हैं वही मेथड आप अन ये ओल्डर वर्जन में जाने के बाद में आप लॉगिन करिएगा, ठीक है। अभी मैं आपको दोबारा सब्सक्राइब और लाइक करने का नहीं बोलूँगा, क्योंकि आप लोगों का बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला है और जिनको भी ये ट्रिक काम करेगी वो ऑटोमेटिकली इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करने वाला है। बाकी जो लोग मेरे वीडियो को डिसलाइक कर रहे हैं उन लोगों को थोड़ा मैं बोल दूं कि मैं candy crush का जो लेवल अपलोड करता हूं वो ही नाम नीचे मेंशन करता हूं। तो अगर बंदा ये देखने के बावजूद भी वीडियो को डिसलाइक करता है तो मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि उसके दिमाग में क्या चल रहा है। क्या उस, उसको उस लेवल के अंदर ये सनी देओल का एक्टिंग देखने के लिए जाना है? ये मेरी समझ से बाहर की बात है। तो आप लोग ही समझिए कि उस बंदे के दिमाग में क्या चल रहा है, वो कहीं साइको तो नहीं है। अच्छा, और कोई भी आपकी इस ट्रिक से रिलेटेड क्वेरी हो तो वो आप comment कर सकते हैं। मैं दिन के अंदर हर वक्त आपके लिए अवेलेबल रहूँगा। Thank you for watching, enjoy your gaming.